हेलो आपके लिए लाई हूँ 12th क्लास हिस्टे का चेप्टर 8 के इंपोर्टन टैक्शिल कोशन आज मैं करवाने जारो कोशन नमर 5 तो कोशन नमर 5 था हमारा कि एक्जामाइन करें उन सबूतों को जो सुझेस्ट करते हैं कि मुगलों के राजकोशी सिस्टम के लिए लैंड रेवन्यू बहुत ही इंपोर्टन था ठीक है अब एग्रिकल्चर जो था वो मेन अधार था एकोनिमी का ठीक है अब लैंड रेवन्यू जो जाने की भूर राज रेवन्यू इकठा किया जाता था वो वहां पर यूटिलाइज किया जाता था ठीक है इसलिए ये बहुत ही इंपोर्टन था कि एक परशासनिक तंतर को एस्टेबलिश करना ताकि क्या एंशूर कर सके एग्रिकल्चर जो प्रोडेक्शन होती थी उस पर कंट्रोल को नोसकिते जोफ़ारी लेती थी ठीक है अब लैड रेवन्चन कोष्ण किया जाती थी उस्की अर्र कोती है वह यूचो किसा स्तू कोती तहिए शिक्uating शूर्ट करें ठीक है ओसटीए जो लैंड रेवन्चन करूशिश के प्रैफर्टो कि जादा से जादा profit कमाया जाए कहां से वह जो land revenue इकठा किया जाता था ठीक है बहुत cultivated and cultivable lands were measured मतलव कि जिस पर खेती की जाती है और इस पर खेती की जा सकती है ऐसी lands दोनों ही तरह की जो जमीने थी उनको मीजर किया जाता था हर शेतर में ताकि land revenue को fix किया जा सके ठीक है according to a decree of acquire ये responsibility होती थी किसकी माल गुजार की कि वो cultivar को क्या करें कि उनको कहें कि वो land revenue जो किसमें दे बस्तू के farm में दे और उसको आगे भी open कर सके open रखे ठीक है तो ये evidence से कि ये clear हो जाता कि जो monetary transaction थी वो बड़ी ही जादा important थी और इस policy को continue रखने के लिए काफी emperor जैसे कि औरंग जेव जो थे उन्होंने भी continue रखा कि वो land को मीजर कर सके मीजर करें तो land को मीजर करें और वहां से क्या करें land revenue को इकटा करें थैंक यू